नमस्कार दोस्तों, Bankers Point आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। 10 जुलाई को हमारा sbi Clerk का प्री का पेपर हुआ था, तो उसमें जो पेपर में पूछे गए क्वेश्चन है मैं इस लेक्चर में आपको कराने वाला हूँ। और ये सारे क्वेश्चंस मुझे स्टूडेंट्स ने खुद ने टेलीग्राम चैनल पे जो हमारा ग्रुप बना हुआ है डिस्कशन का, उसके थ्रू प्रोवाइड करवाए हैं। और जैसे भी क्वेश्चन उन्होंने दिए वैसे वैसे मैं यहाँ पे लेके आ गया हूँ, क्योंकि क्वेश्चन तो स्टूडेंट जो पेपर दे रहा है वही दे सकता है। इसमें देखो ये नहीं कि हर एक क्वेश्चन सारे के सारे क्वेश्चन ही आ जाएंगे, क्योंकि सारे क्वेश्चन स्टूडेंट्स के लिए भी याद करना मुश्किल हो जाए। लेकिन आपके मेन मेन सारी चीज़ें caselet DI, missing number series, wrong one out number series, arithmetic के क्वेश्चन, simplification के क्वेश्चन, इस टाइप के सारे क्वेश्चन यहाँ पे कवर हो जाएंगे और आपको एक अंदाज़ा हो जाएगा कि इस टाइप का पेपर आ रहा है, इस लेवल के क्वेश्चन आ रहे हैं, आपका माइंड मेकअप क्या होना चाहिए पेपर के अंदर, वो सारी चीज़ें आप लोग इस video को, इस लेक्चर को देखने के बाद में आप लोग एक माइंड मेकअप बना पाएंगे कि एग्जाम में कैसे आप लोगों को पेपर को अटेम्प्ट करना है। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड का इसमें हम लोग करने वाले हैं। अगर समय रहा, ज़्यादा लेट नहीं हुई रात को, तो मैं रीजनिंग का भी अपलोड कर दूंगा। अगर समय की थोड़ी सी प्रॉब्लम हुई तो रीजनिंग का हम कल अपलोड कर पाएंगे, लेकिन ये तो आपको आज ही मिल जाएगा, ठीक है, जैसे 10 जुलाई को ही मिल जाएगा रात में। अब देखो आगे मैं क्वेश्चंस के ऊपर बढ़ूँ उससे पहले मैं बताना चाहता हूँ कि भाई आप लोगों का बहुत डिमांड था कि सर जनरल अवेयरनेस, इंग्लिश, बाकी सब्जेक्ट्स का हम लोग क्या करें। तो Bankers Point के ऊपर जितना स्मूथली, जितना आसान तरीके से हम लोग मैथ्स और रीजनिंग पढ़ते थे, उतना आसानी से कोई पढ़ा पाए, ऐसे टीचर्स की, ऐसे साथियों की हमें तलाश थी। तो वो मैं अभी आपको बताते हुए खुशी हो रही है, जैसे छत्रपाल सर हैं जो आपको जनरल अवेयरनेस पढ़ाएंगे, मैं खुद इनसे पढ़ता था, तो उसके बाद मैंने जितना भी ऑनलाइन सबसे पढ़ा तो मुझे कभी भी सेटिस्फेक्शन नहीं मिला कि भाई हाँ इस तरीके से भी चीज़ों को पढ़ा जा सकता है क्या। लेकिन इनके पढ़ाने का तरीका बिल्कुल डिफरेंट होगा। आप लोग जब पढ़ेंगे तो आपका पूरा वही नज़रिया बदल जाएगा कि जनरल अवेयरनेस को इस तरीके से आसानी से याद किया जा सकता है, आसानी से चीज़ों को बैंकिंग के अंदर समझा जा सकता है। तो एक बार 13 जुलाई को मैं इनसे इंट्रोड्यूस भी कराऊंगा आप लोगों को और इनकी क्लासेस का भी अनाउंसमेंट तभी करूंगा। इंग्लिश के अग्रेश शर्मा सर हैं जो कि छत्रपाल सर के साथ में काफ़ी लंबे समय से ऑफलाइन कोचिंग्स के अंदर काफ़ी लंबे समय का इनका एक्सपीरियंस है, मोर देन 10 ईयर्स का दोनों टीचर्स का एक्सपीरियंस है। और सभी कंपिटेटिव एग्जाम्स में आप कोई भी कंपिटेटिव एग्जाम ले लो उसके अंदर बेस्ट कंटेंट आप लोगों को दे लेंगे, चाहे वो बैंक का कोई भी एग्जाम हो, पीओ, क्लर्क, हम लोग हर एग्जाम को यहाँ पे कवर करेंगे। तो ये दो फैकल्टीज़ आप लोगों को मिल जाएंगी। मैथ रीजनिंग में पढ़ा ही रहा हूँ, तो मैथ रीजनिंग, जीए और इंग्लिश पढ़ने के लिए आपको Bankers Point के अलावा कहीं जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, यहीं पे पूरा पूरा मिल जाएगा। अब देखो हम लोगों ने चीज़ों को इतना अच्छे से कर दिया कि भाई आरआरबी के बहुत ज़्यादा स्टूडेंट हमारे पास है, मतलब जब भी आरआरबी का एग्जाम आता है तो आप Bankers Point के ऊपर आते हो, क्योंकि मैथ और रीजनिंग आता है, बाकी सब्जेक्ट नहीं आते, तो आपको उम्मीद रहती है सर पूरा करा देंगे। लेकिन मेन्स में जाके आप लोगों का जनरल अवेयरनेस तो आता ही है, तो वो तो छत्रपाल सर करा ही देंगे। यहाँ पे जो हिंदी आती है, वेल एक्सपीरियंस्ड मैम है मनिंदर मैम, ठीक है, ये आपको हिंदी पढ़ाएंगे। एक सर हैं कुलदीप सर, जो आपको कंप्यूटर भी पढ़ा देंगे। मतलब एक छोटे छोटे जो सब्जेक्ट हैं जो आपको कहीं पर भी मतलब बुक से ही आप पढ़ के जाते हो, वहाँ पे एक दिक्कत हो जाती है, जैसे हिंदी 40 मार्क्स का है तो स्टूडेंट क्या करता है वहाँ पे अच्छे मार्क्स ले आता है, लेकिन वो जो लास्ट के 10-15 मार्क्स जो होते हैं ना, जिसमें टेक्निकलिटी थोड़ी सी ग्रामर ज़्यादा आ जाती है, कुछ अच्छे से सब्जेक्ट एक्सपर्ट होना जरूरी होता है उन क्वेश्चंस को करने के लिए, वहाँ पे आपको कुलदीप सर और मनिंदर मैम की हेल्प मिलेगी अपने मार्क्स को बूस्ट करने में। तो इस तरीके से सारे सब्जेक्ट के बेस्ट टीचर के साथ में मैं 13 जुलाई को आपके लिए अनाउंसमेंट लेके आ रहा हूँ। उसके बाद में batches, classes, YouTube free classes, सारी चीज़ों का अनाउंसमेंट उसी दिन हो जाएगा, तो आप लोग हमारे साथ बने रहिएगा।
अब आ जाते हैं भाई caselet DI का जो पहला क्वेश्चन था, देखो बड़ा ही अच्छा सा क्वेश्चन आया था। सबसे पहले तो इसको पढ़ते हैं भाई। जो, जो स्टूडेंट्स ने मुझे ज़्यादातर क्वेश्चन इंग्लिश में प्रोवाइड किए तो क्वेश्चन इंग्लिश में ही दे पाऊंगा मैं आप लोगों को, ठीक है। जब आने वाले टाइम पे जब ये हिंदी में अवेलेबल हो जाएंगे तब मैं हिंदी में भी करा दूंगा, लेकिन अभी मेरे पास इमरजेंसी है, जल्दी से जल्दी कराना ज़रूरी है, तो जैसे भी क्वेश्चन जो भी लैंग्वेज में मिला मैं यहाँ पे आपके लिए ले आया हूँ। यहाँ पे देखो क्वेश्चन बोल रहा है कि A B C are three students, they scored in three different subject. Example के तौर पे एक्स वाई जेड, मतलब एक्स वाई जेड तीन सब्जेक्ट है, तीन स्टूडेंट्स है, ए बी सी, वो उनमें अलग अलग स्कोर करेंगे। अब जैसे जैसे आप लिखोगे ए ने कितना स्कोर किया, बी ने एक्स में कितना स्कोर किया, तो ऐसे दिक्कत हो जाएगी। तो जब भी ऐसे दो वेरिएबल आ जाए ना, एक तो नाम का जाए और अलग अलग सब्जेक्ट ऐसे कुछ दे, तो टेबल बना लिया करो। जैसे मैंने टेबल बना दी कि तीन लोग हैं ए बी सी और इनके तीन सब्जेक्ट हैं एक्स वाई और जेड, इनमें इनके कितने मार्क्स आएंगे मैं यहाँ पे लिख दूंगा, ठीक है। और ये मैंने साइड में लिख लिया। अब जो कैलकुलेशन होगी वो मैं साइड में करता रहूँगा, कोई उसमें इश्यू वाली बात ही नहीं है। अब आ जाओ, बोला A scored 75 marks in Y subject, तो यहाँ पे लिख दो ए ने 75 मार्क्स स्कोर किए हैं वाई सब्जेक्ट में, तो यहाँ पे लिख दिया। आगे बढ़ते हैं, ratio of marks obtained by A in X, तो देखो ए इन एक्स का मतलब मैं शॉर्ट में लिख दूंगा एक्स, ताकि मुझे समझ में आ जाए, बाद में पेपर पे लिखा होगा। To the marks scored by B in Y subject, B ने जो वाई सब्जेक्ट के अंदर मार्क्स स्कोर किए हैं ना, उन दोनों का जो रेशियो मुझे दिया गया है वो कितना दिया गया है, तीन रेशियो पाँच दिया गया है। तो मैंने साइड में लिख के छोड़ दिया। अगर ये डायरेक्ट मैं रेशियो यूज कर पाता तो मैं यहीं पे कर लेता। अब मैं इसको छोड़ूंगा क्यों नहीं, क्योंकि मैं बार बार क्वेश्चन नहीं पढ़ूंगा, समय खराब होता है, इसलिए मैंने शॉर्ट में साइड के अंदर मैं पेपर के ऊपर लिख के छोड़ दूंगा इसको कि भाई ए का एक्स के मार्क्स और बी के वाई के मार्क्स के अंदर तीन रेशियो पाँच का मेरा रेशियो है। फिर देखेंगे भाई आगे क्या होना है, ठीक है। चलो, C scored 45 marks in X subject, C ने एक्स सब्जेक्ट के अंदर 45 मार्क्स का स्कोर किया है, which is 25% more than the marks scored by him in subject Z। ये जो 45% मार्क्स है ना, वो Z में जो मार्क्स आए हैं ना उसका 25% ज़्यादा है। इसका मतलब अगर Z में 100% मार्क्स आए तो ये 125% है कि नहीं है। इसका मतलब ये जो 45 वैल्यू है ये 125% की वैल्यू है कि नहीं है। परसेंटेज में भाई इस तरीके से चीज़ें करनी आनी चाहिए आपको। मैंने अभी अभी आरआरबी का जो पेपर का वीडियो डाला था डीआई का, उसमें ऐसी चीज़ें सिखाई है, किसी ने नहीं देखा वो देख लीजिएगा। उसमें परसेंटेज रेशियो कैलकुलेशन बहुत सारा काम हम लोगों ने किया, बहुत सारी मेहनत की है आपको सिखाने के लिए, और आप भी अगर सीखेंगे तो इस तरीके की चीज़ सीख जाएंगे। सीधा सा इसने बोला जेड से 25% ज़्यादा मार्क्स है एक्स में, यानी इसमें 100% होगा तो इसमें 125% होगा, तो 45 जो वैल्यू वो 125% की है तो ये वैल्यू 100% होगी, 100% की होगी। इस तरीके से बस साइड में हमें कैलकुलेट करके निकाल देना है और यहाँ पे फिर लिख देना है। ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना, ज़्यादा कम से कम लिखने का प्रयास करना है। पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, पच्चीस चौक सौ, पाँच निम पैंतालीस, नौ चौक छत्तीस। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, ये जेड की जो वैल्यू है सी के अंदर ये आ जाएगी 36। बीच में देखो आप ऐसे थोड़ा टेबल टाइप भी बना सकते हो ताकि अगर मान लो डाटा में कोई कन्फ्यूजन ना हो।
आगे बढ़ते हैं। इसने बोला B scored equal marks in subject X and Z. B के एक्स और जेड के जो मार्क्स हैं ना वो बराबर होंगे। तो ऐसी चीज़ों को देखो मेंशन करने के लिए आप ऐसे कर सकते हो, बी के एक्स के मार्क्स और वाई के मार्क्स बराबर होंगे, ऐसे साइड में लिख दिया थोड़ा सा ताकि आपको आइडिया हो जाए, एक्स्ट्रा में भी नहीं लिखना पड़ेगा बी एक्स की वैल्यू और ये जेड की वैल्यू बराबर आएगी। ऐसे अंदाज मैंने एक सिंबॉलिक फॉर्म में एक अंदाजा लेने के लिए कि भाई बार बार नहीं पढ़ना पड़े क्वेश्चन, ऐसे लिख दिया बस, ठीक है, स्मार्ट वे के अंदर। आगे देखो ratio of marks scored by B in subject Y, ठीक है, बी का जो सब्जेक्ट वाई में जो marks score to the scored, एक सेकंड रुकिएगा कुछ लैंग्वेज दिक्कत है, ratio of marks scored by B in subject Y to the, अच्छा टू द पढ़ना भूल गया था मैं, Y to the marks scored by C in Z subject is five ratio four. अब देखो दोनों में से कोई भी मार्क्स है क्या यहाँ पे, बी का तो मुझे बोल रहा है वाई, तो बी का वाई मुझे नहीं पता है, लेकिन सी का जेड मुझे पता है ना कितना है 36, तो सी के जेड और बी के वाई के अंदर रेशियो दे रखा है पांच रेशियो चार दे रखा है। अब देखो लिखना नहीं है इस रेशियो को, कोई लोग लिख रहे हैं पांच रेशियो चार, ऐसे नहीं लिखना है, जब तक जरूरत ना पड़े ना, एकदम मजबूरी ना फंस जाए तब तक कुछ लिखना नहीं है हम लोगों को, कम से कम लिखने का प्रयास करना है पेपर के अंदर। अब देखो आप मुझे बताओ ये जो चार रेशियो दिया गया है ये सी का है कि नहीं है जेड के अंदर, और ये पांच है ये बी का वाई के अंदर है, ये ये पढ़ने से पता लग रहा है। तो इसका मतलब मुझे पता है चार रेशियो की वैल्यू कितनी है, छत्तीस है कि नहीं है, सी का जो जेड में मार्क्स स्कोर हुआ है उसका रेशियो वैल्यू कितना है, चार है, तो चार रेशियो की वैल्यू छत्तीस है। दिमाग में सोचो एक रेशियो की वैल्यू कितनी आएगी, चार नहीं छत्तीस, चार का डिवाइड कर दो, एक रेशियो की वैल्यू आएगी नौ, मुझे कितने की निकालनी है पांच की, तो एक रेशियो की वैल्यू नौ तो पांच रेशियो की वैल्यू पैंतालीस, तो बी का वाई में कितना हो जाएगा पैंतालीस। ये लो, ऐसे करना है ताकि दिमाग दिमाग में कैलकुलेशन कम से कम लिखना है इधर साइड के अंदर, सीधा यहाँ पे पुट हो जाए चीजें, ठीक है ना बस। लेकिन उसके लिए परसेंटेज रेशियो क्लियर होना चाहिए। इसने बोला average marks scored by A in all three subject is sixty three. A के द्वारा तीनों के अंदर जो एवरेज मार्क्स स्कोर किए जाएंगे वो है 63। यानी कि आप देखिएगा तीनों के मिला के, ए के तीनों के मिला के कितने हो जाएंगे, एवरेज में एक के 63 हैं तो तीनों के तीन गुना यानी कि 189 होंगे कि नहीं होंगे। तो मैंने इधर ही लिख दिया इसके सामने कि भाई ए के तीनों के मिला के 189 होंगे। मुझे तो दिमाग में समझ में आ ही जाएगा, मुझे तो लास्ट में टेबल से मतलब है। अभी देखो आगे पढ़ने से पहले देखो ये रेशियो हमारे पास ये भी तो बचा हुआ है, ये तो कैलकुलेशन काम में आ चुके हैं, रेशियो बचा हुआ है। तो इसमें देखो क्या बोला गया है, बी के वाई के रेशियो की वैल्यू कितनी है पैंतालीस है। तो दिमाग लगाओ अगर पांच रेशियो की वैल्यू पैंतालीस है तो एक की वैल्यू कितनी हो जाएगी, पांच नंबर पैंतालीस नौ हो जाएगी, तो तीन की वैल्यू कितनी हो जाएगी नौ तिया सत्ताईस हो जाएगी। तो ए एक्स कितना हो जाएगा सत्ताईस हो जाएगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पे तीनों का मिला के 189 हम लोगों ने निकाल ही लिया था, तो पिचहत्तर और सत्ताईस को जोड़ेंगे तो 102 आएगा, 102 में से 189 माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा सेवन आ जाएगा। तो यानी कि ए का तीनों का आ गया भाई, ए के एक्स का आ गया, वाई का आ गया, तो दोनों का जोड़ लिया और तीनों का हमें पता है तो दोनों का जोड़ के इसमें से माइनस कर दिया, तो आप लोगों का जेड वाला ये आ गया। ठीक है, तो इस तरीके से ये आ गया। अब आगे बढ़ते हैं भाई, क्या बोल रहे हैं इसने, marks scored by C in Y subject is 27 less than the marks scored by A in Z subject. ठीक है, ए के जेड से 27 कम है, तो ए के जेड में से 27 माइनस करूंगा तो कितना बचेगा, 60 बचेगा। वो किसका है, सी के वाई में। ठीक है, तो सी के वाई में यहाँ पे आ गया 60 आ गया। आगे देखते हैं, total marks scored by B is 165। B में जो टोटल मार्क्स स्कोर्ड हुआ है ना वो 165 हुआ है। अब देखो बी के वाई में 45 हुआ है, तो 45 को अगर मैं 165 में माइनस कर दूंगा तो 120 बचेगा। ये मुझे बताओ बी के एक्स और जेड का है कि नहीं है, इतना दिमाग तो लगा ही सकते हो, एक्स और जेड का है, और एक्स और जेड में दोनों में बराबर बराबर आएगा, दोनों का मिला के 120 से दोनों में बराबर बराबर लाना होगा तो कितना होगा, 60 और 60 होगा। ठीक है, तो इस तरीके से देखो ये टेबल बन गई, टेबल बन गई। इसके ऊपर बेस्ड कुछ क्वेश्चन आए होंगे जो कि मुझे किसी ने भेजे नहीं तो मैं नहीं करा पाऊंगा, लेकिन जब आपकी टेबल बन गई तो क्या पूछ लेगा कि भाई बी ने वाई में कितना स्कोर किया, ए के एक्स का बी के जेड से कितना कम ज़्यादा है, परसेंटेज में कम ज़्यादा पूछ लेगा, कोई रेशियो पूछ लेगा कि नहीं दो नंबर का, तो आप आराम से निकाल सकते हो। बस ये बनाना ही तो सबसे मुश्किल काम होता है। ठीक है, तो ये बड़ा आसान सा caselet DI आया था, आप लोगों ने बड़ा ईजिली कर लिया इसको। ठीक है, लेकिन थोड़ा सा दिमाग में कैलकुलेशन करने का प्रयास करेंगे तो ईजिली जल्दी जल्दी बन जाएगा, नहीं तो समय लग जाएगा फिर। आगे नेक्स्ट बढ़ते हैं भाई, अब आ जाते हैं number series के ऊपर। ठीक है, ये वाली जो number series आप लोग देख रहे हैं वो देखने से किसकी लग रही है, मुझे तो डिफरेंस की number series लग रही है। अब अगर किसी को नहीं पता है ना कि सर डिफरेंस और ये सब क्या बोल रहे हैं, तो उसको मेरे number series का वरदान बेच का जो लेक्चर है वो पूरा का पूरा देखना पड़ेगा, वहाँ से आइडिया होगा आप लोगों को, या फिर जो आरआरबी के लिए अभी लेक्चर लिया था पिछले कुछ दिन पहले वो देखना पड़ेगा। तो ये डिफरेंस की सीरीज है, तो मैं डिफरेंस निकालूंगा। भाई आज कॉन्सेप्ट पे बात नहीं करेंगे, कॉन्सेप्ट पे बात करने लग गए तो बहुत समय लग जाएगा, है ना। सीधा सीधा क्वेश्चन निकालते हैं, क्योंकि एग्जाम में जिन्होंने पढ़ा हुआ होगा मेरे से पहले से सभी स्टूडेंट लगभग। तो डिफरेंस है ग्यारह का, यहाँ डिफरेंस है तेरह का, यहाँ डिफरेंस नहीं पता, यहाँ डिफरेंस नहीं पता मुझे। ठीक है, आगे वाला डिफरेंस कितने का है, आगे वाला डिफरेंस मुझे दिख रहा है तेईस का डिफरेंस है। अब इन तीनों नंबर को देख के ना दिमाग की घंटी बजनी चाहिए। अगर किसी ने अच्छे से number series पढ़ा हुआ है, क्या बजनी चाहिए, ग्यारह भी प्राइम नंबर, तेरह भी प्राइम नंबर, तेईस भी प्राइम नंबर। तो इसके बीच में दो प्राइम नंबर कौन कौन से और आते हैं बताओ भाई, कौन कौन से आते हैं? तेरह के बाद में आता है सत्रह, और सत्रह के बाद में क्या आता है, उन्नीस आता है। तो चेक करके देख लो, अठहत्तर में सत्रह जोड़ के देखो कितना आएगा, एटी फाइव, नाइन्टी फाइव, है ना। सात जोड़ेगा तो एटी फाइव, दस जोड़ेगा नाइन्टी फाइव, नाइन्टी फाइव में नाइनटीन जोड़ो, बताओ भाई एक सौ चौदह आ रहा है कि नहीं आ रहा है? बिल्कुल आ रहा है। नौ जोड़ा एक सौ चार और दस, एक सौ चौदह आ गया। ठीक है, तो आंसर क्या आ गया, नाइन्टी फाइव आ गया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आ जाते हैं भाई। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में देखो भाई क्या दिख रहा है, यहाँ पे भी मुझे डिफरेंस की सीरीज दिख रही है। ये देखो यहाँ पे सोलह, यहाँ पे देखो बीस, और यहाँ पे देखो चौबीस, और यहाँ पे देखो क्या आ रहा है, कितने का डिफरेंस आ रहा है, अट्ठाईस का डिफरेंस आ रहा है। ठीक है, तो कुछ समझ में आ रहा है इसको देखिए, सोलह के बाद में बीस, बीस के बाद चौबीस, चौबीस के बाद में अट्ठाईस, सब में चार चार का डिफरेंस है, यानी इसके पहले कितने का रहा होगा, बारह का रहा होगा, यानी कि किसी नंबर में बारह जोड़ा होगा, जुड़ते जा रहा है ना, सारे नंबर जुड़ते जा रहे हैं, किसी नंबर में बारह जोड़ा होगा तो बीस आना चाहिए था, तो वो नंबर क्या हो सकता है, आठ हो सकता है, आठ में बारह जोड़ोगे तो बीस आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आ जाते हैं। देखो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन भी मुझे तो डिफरेंस का सही लग रहा है, चलो करके देखते हैं डिफरेंस का है कि नहीं है। ठीक है, मैंने हमेशा मैं बोलता हूँ डिफरेंस के क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं, मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई वाले कम आते हैं, मतलब पाँच में से ज़्यादा डोमिनेशन डिफरेंस वाले क्वेश्चन का ही होता है, तो डिफरेंस आराम से हो जाते हैं क्वेश्चन। इसके बाद में ग्यारह का डिफरेंस है, इसके बाद में ये कितने का डिफरेंस है भाई, ये पंद्रह का डिफरेंस लग रहा है, और ये दो डिफरेंस हमें पता नहीं है अभी, तो यहाँ से तो मुझे कुछ आइडिया लग रहा नहीं है, आठ ग्यारह पंद्रह, लेकिन इसके नीचे जब जाता हूँ तो इनका बीच का डिफरेंस तीन, दोबारा से डिफरेंस निकालो भी नहीं निकलता है, तो डिफरेंस वही तो बोला हुआ है, डिफरेंस का डिफरेंस निकाल दे जाओ, नहीं निकल रहा है, तो यहाँ का डिफरेंस हो गया चार। अब कुछ समझ में एक आइडिया सा लग रहा है कि भाई ये तीन है चार है तो आगे पाँच होना चाहिए था, आगे पाँच होना चाहिए था तो ये बीस होना चाहिए था, और उसके बाद में फिर क्या होना चाहिए था, छः होना चाहिए था, तो यहाँ पे डिफरेंस क्या होना चाहिए था, छब्बीस होना चाहिए। तो करके देख लेते हैं चेक, छप्पन में बीस जोड़ेंगे तो कितना आएगा, छिहत्तर आएगा। अब क्रॉस चेक करना है कि सर मैंने अंदाजा लिया है सही है या नहीं है, तो भाई छिहत्तर में छब्बीस जोड़ के देखो, छः जोड़ेंगे तो बयासी और बीस जोड़ेंगे तो एक सौ दो, तो एक सौ दो आ रहा है, तो हमारा आंसर सेवेंटी सिक्स बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में देख के देखो साफ साफ पता लग रहा है सोलह से सीधा पैंसठ जा रहा है, इसका मतलब मल्टीप्लाई की सीरीज हो सकती है। मल्टीप्लाई की सीरीज में हम लोग क्या करते थे, लास्ट के दो नंबर को पकड़ लेते थे। लास्ट के दो नंबर को पकड़ के क्या दिमाग लगाना होता था कि भाई ऐसे सोचना है कि सोलह को किससे मल्टीप्लाई करूँ कि सिक्सटी फाइव के पास में चला जाए, तो किससे मल्टीप्लाई करूंगा, चार से मल्टीप्लाई करूंगा। चार से मल्टीप्लाई करूंगा तो क्या आएगा, सिक्सटी फोर आएगा, उसमें कितना जोड़ना पड़ेगा सिक्सटी फाइव के लिए, वन जोड़ना पड़ेगा। इधर देखो फिर पाँच को कितने से मल्टीप्लाई करूँ, सोलह के नज़दीक चला जाए, तीन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, पाँच को तीन से मल्टीप्लाई किया पंद्रह आ गया, फिर उसमें कितना जोड़ना पड़ेगा सोलह लाने के लिए, एक जोड़ना पड़ेगा। तो समझ में आ रहा है तीन से मल्टीप्लाई एक प्लस, चार से मल्टीप्लाई एक प्लस, तो पीछे करके देख लो, दो से मल्टीप्लाई प्लस एक, दो दूनी चार प्लस एक पाँच हो रहा है। इसका मतलब आगे किससे मल्टीप्लाई होगा, पाँच से मल्टीप्लाई होगा, तीन से मल्टीप्लाई, चार से मल्टीप्लाई, पाँच से मल्टीप्लाई। ठीक है, पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा ये भाई बताओ, पाँच छः तीस, तो देखो तीन सौ तो वैसे आ गया और पचम पच्चीस, यानी तीन सौ पच्चीस तो ये आना ही आना है, और प्लस इसमें एक जोड़ना है तो ये कितना हो जाएगा, तीन सौ छब्बीस हो जाएगा। ठीक है जी, उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा number series. देखो बड़ी आसान आसान सी number series आई थी, कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आराम से कर सकते हो। ये वाली सीरीज भी देखो डिफरेंस की सीरीज लग रही है देखने से ही, तो यहाँ डिफरेंस मुझे लग रहा है सात का, यहाँ डिफरेंस लग रहा है दस का। देखो डिफरेंस बड़ा फास्ट फास्ट निकल रहा है, यहाँ डिफरेंस लग रहा है पंद्रह का और यहाँ पे डिफरेंस लग रहा है उन्नीस और तीन बाईस का। ठीक है, अभी इससे मुझे कुछ समझ में नहीं आया, ठीक है, तो फिर से डिफरेंस निकाल लेता हूँ। यह है डिफरेंस तीन का, ये पाँच का और ये डिफरेंस सात का। अब मुझे समझ में आ रहा है तीन का डिफरेंस, पाँच का डिफरेंस, सात का डिफरेंस, तो आगे नौ का ऐसे रहा होगा। तो इसका मतलब यहाँ जो बीच में जो डिफरेंस रहा होगा, तो इन दोनों नंबर के बीच में कुछ डिफरेंस रहा होगा, तो क्या रहा होगा वो एक रहा होगा, एक तीन पाँच सात। ठीक है, और ये सारा क्या होता जा रहा है, जुड़ता जा रहा है ना, तो कि एक किसमें जोड़ोगे कि सात आ जाएगा, छह में जोड़ोगे तभी तो सात आएगा। और ये डिफरेंस भी देखो सारे के सारे जुड़ते जा रहे हैं, ठीक है। किसमें छह जोड़ोगे कि 105 आ जाएगा, तो 99 में छह जोड़ोगे तो 105 आ जाएगा। इतना ही दिमाग लगाना था तो, और ये आपका आंसर हो गया। या तो डबल डिफरेंस से निकल रहा था या सिंपल से मल्टीप्लाई। रॉन्ग वन आउट के भी आएंगे, आगे आएंगे रॉन्ग वन आउट के क्वेश्चन, सेकंड शिफ्ट वाले क्वेश्चन बाद में भेजे थे स्टूडेंट्स ने, तो वो आगे की साइड दिए हुए हैं। अभी मैं कुछ अर्थमेटिक के ठीक ठाक क्वेश्चन है जो करवा देता हूँ, जो एग्जाम में आए हैं। देखो बड़ा ही सिंपल सा क्वेश्चन आया था, कंफ्यूज होने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। इसने बोला A and B can fill a half of tank in seven hours, यानी ए और बी मिलके आधा टैंक सात घंटे में भर सकते हैं। तो मुझे बताओ ए और बी मिलके पूरा टैंक कितने घंटे में भर सकते हैं? चौदह घंटे में भर सकते हैं, सिंपल सा लॉजिक है। फिर बोला C can empty forty percent of the tank in X hours, तो इससे अब ये यहाँ तो स्ट्रक्चर में कुछ नहीं लिख सकते, इसको छोड़ देते हैं एक बार के लिए, आगे बढ़ते हैं। When all the three are opened then tank get filled in twenty six one by four, ये ऐसे है भाई, ठीक है ना, टाइपिंग जल्दबाजी में कराई गई थी क्वेश्चन की, तो इसलिए इस तरीके से लिखे हुए हैं, और कहीं से कॉपी पेस्ट भी कर लिया होगा स्टूडेंट ने, टेलीग्राम में भेजा, वहीं से टीम ने कॉपी कर लिया होगा, तो इस तरीके से आ जाता है, ठीक है। परफेक्ट तरीके से जब हम कंटेंट बनाते हैं तो प्रॉपर ऐसे लिखा होता है, लेकिन जल्दबाजी में कई बार ऐसे हो जाता है, तो इसको इग्नोर किया करो, मैंने बता दिया ऐसे ही है। जब तीनों को ओपन कर दिया जाएगा, ठीक है, तो छब्बीस से ही एक बट्टा चार घंटे के अंदर पूरा का पूरा फिल हो जाएगा। यानी अगर आप A plus B plus C तीनों को कर दे, छब्बीस से ही ए, छब्बीस से ही एक बटा चार को कितना निकलेंगे, एक सौ चार प्लस एक, एक सौ पाँच बटा चार लिख सकता हूँ ना मैं इसको फ्रैक्शन के अंदर, एक सौ पाँच बटा चार घंटे के अंदर पूरा का पूरा भर सकता है। आपको एक्स की वैल्यू फाउंड आउट करनी है, मतलब सी चालीस परसेंट, मतलब चालीस परसेंट टैंक को कितनी देर में खाली करेगा, ये तो निकालना है। C can empty forty percent of the tank in X hours, यानी कि सी एक्स घंटे में चालीस परसेंट टैंक खाली कर देता, तो आपको एक्स की वैल्यू निकालनी है, मतलब क्या निकालना है, सी चालीस परसेंट टैंक को कितनी देर में खाली करेगा, वही तो निकालना है। अब देखो सी खाली कर रहा है, इसका मतलब सी खाली कर रहा है और ए और बी मिलके भर रहे हैं। खाली करने का मतलब सी जो वाल है वो पानी निकाल रहा है और ए और बी पानी डाल रहे हैं। अब देखो हमेशा टंकी की जो कैपेसिटी होती है वो देखो कॉन्सेप्ट में पढ़ाया हुआ है टाइम, अगर आपको नहीं पढ़ाया हुआ पाइप एंड सिस्टम, आप ऐसे लगे pipe and system bankers point, आपके पास वीडियो आ जाएगा, देख लेना, एग्जैक्टली ऐसे क्वेश्चन करवाए हुए होंगे, ठीक है। यहाँ पे अब टोटल कैपेसिटी में टंकी निकालूंगा तो इन दोनों का एलसीएम लेना पड़ता है, तो इन दोनों का एलसीएम लूंगा तो दो सौ दस आ जाएगा, ठीक है। तो अब अगर मैं डिवाइड करूंगा तो चौदह कम चौदह, चौदह मुझे सत्तर, ये पंद्रह, यानी एक घंटे में ए और बी मिलके पंद्रह लीटर पानी भर देंगे इसके अंदर, ठीक है। और एक घंटे में ये इसका डिवाइड करूंगा, देखो दो आएगा, चार ऊपर जाएगा, मल्टीप्लाई होगा तो आठ लीटर। और ए बी सी तीनों मिला के खोल दूंगा तो एक घंटे में आठ लीटर पानी भरेंगे। बोले सर ये कैसे हो गया, ए और बी तो एक घंटे में पंद्रह लीटर भर रहे हैं और ए बी सी मिल के आठ लीटर भर रहे हैं, तो क्यों भाई सी भर नहीं रहा, सी निकाल रहा है। ए और बी ने पंद्रह लीटर भरा तो सी ने उसमें से सात निकाल दिया, तभी तो आठ बचा। इसका मतलब सी एक घंटे में कितना लीटर पानी बाहर निकाल रहा है, सात लीटर पानी बाहर निकाल रहा है, यानी माइनस सात इसलिए निकाल, माइनस का मतलब बाहर निकाल रहा है, आउटलेट पाइप है, ठीक है, इनलेट पाइप नहीं है। अब देखो ये हो गई टैंक की कैपेसिटी, हम लोगों ने स्ट्रक्चर में पढ़ा हुआ है, ये इन्होंने इन ये दोनों जो फिल कर रहे हैं। अब देखो दिमाग इतना सा लगाना था, माइनस सात को दोबारा समझ जाता हूँ कि ए और बी मिलके एक घंटे में पंद्रह लीटर भर रहे हैं। अब यहाँ ए बी भी है और सी भी है, यानी ए और बी ने एक घंटे में पंद्रह लीटर तो भरा ही होगा, तो ये आठ लीटर कैसे भरा गया? इसका मतलब ए और बी ने तो पंद्रह लीटर डाल दिया था, लेकिन सी बाहर निकाल रहा है ना पाइप, तो सी ने सात लीटर पानी बाहर निकाल दिया होगा, इसीलिए नहीं हुआ। तो सी एक घंटे में सात लीटर पानी बाहर निकाल सकता है, हमें पता लग गया। अब देखो, अब इसने बोला कि सी चालीस परसेंट टैंक को कितने घंटे में आ, कर सकता है, तो दो सौ दस का चालीस परसेंट कितना होगा? दो सौ दस का दस परसेंट होता है इक्कीस, तो चालीस परसेंट कितना होगा? एटी फोर हो जाएगा। इक्कीस दूनी बयालीस और बयालीस दूनी चौरासी, तो चौरासी लीटर। यानी कि चौरासी लीटर पानी को सी कितने घंटे में खाली कर देगा? सी एक घंटे में सात लीटर खाली कर रहा है, तो चौरासी लीटर को कितने घंटे में खाली करेगा? सात का भाग दे दो, सात एकम सात, सात दूनी चौदह, बारह आंसर आएगा, ट्वेल्व आवर्स। ठीक है भाई, उम्मीद करता हूँ समझ में आया होगा। ठीक है, बाकी देखो कॉन्सेप्ट पढ़ना बहुत जरूरी है अर्थमेटिक के लिए, अगर नहीं पढ़ा हुआ होगा तो बड़ी दिक्कत है, है ना, ऐसे समझ में नहीं आएगा पेपर सोल्व करते टाइम पे। तो जब भी कोई टॉपिक में दिक्कत आए, टॉपिक का नाम और आगे अपने चैनल का नाम लगा के देख लो, सारे वीडियोज डले हुए हैं। A sum of eight thousand invested at S I, यानी सिंपल इंटरेस्ट के ऊपर at R percent annum for two years, दो साल के लिए इन्होंने सिंपल इंटरेस्ट के ऊपर आर परसेंट के आधार पे इसको इन्वेस्ट कर दिया। एंड गेट सम इंटरेस्ट, कुछ इंटरेस्ट उसको मिल गया। Now he invested total amount of scheme A to B. अब उसने क्या किया, ये वाली जो पहली वाली जो स्कीम थी ना, इसमें आठ हजार रुपये आर परसेंट के हिसाब से दो साल के लिए इन्वेस्ट कर दिया। अब दो साल बाद में उसको ब्याज के साथ में कुछ ज्यादा ही राशि मिलेगी आठ हजार से। जो टोटल उसे जो राशि मिली वो सारी की सारी उसने एक दूसरी स्कीम में डाल दी। तो कितनी मिलेगी इसको टोटल राशि? मैं हमेशा से बताता हूँ, जैसे दस पर, मतलब देखो कॉन्सेप्ट डिस्कस नहीं करेंगे, मैं फिर से बहुत लंबा हो जाएगा नहीं तो वीडियो, सीधी सीधी बात है, फिर भी समझा देता हूँ। दस परसेंट की अगर रेट होती है, दो साल का वो होता है टाइम होता है, और सौ रुपये अगर आपका मान लो आप पैसा दे रहे हो ब्याज के ऊपर, अब दो साल बाद में आपको कितना पैसा मिलेगा सिंपल इंटरेस्ट के हिसाब से। सिंपल इंटरेस्ट हर साल का बराबर होता है, तो सौ रुपये का एक साल का दस रुपये मिलेगा, दो साल का बीस रुपये मिलेगा, यानी कि ये एक साल के अंदर दस परसेंट बढ़ेगा तो दो साल में बीस परसेंट बढ़ेगा, यानी कि जो ये अमाउंट है ना सौ रुपये, इसका ये एक सौ बीस परसेंट हो जाएगा। बताओ बीस परसेंट इंक्रीज हो गया, यानी सौ परसेंट से एक सौ बीस परसेंट हो गया, तो इसका एक सौ बीस परसेंट निकाल दो तो एक सौ बीस रुपये आएगा। एक साल में दस बढ़ा, दो साल में बीस बढ़ा, तो हमेशा इस तरीके से करना होता है। अब यहाँ देखो, इसने आठ हजार रुपये इन्वेस्ट किए, अब उसने वैल्यू ना देके आर परसेंट दे दिया तो हमें दिक्कत कहाँ रही है। तो वैल्यू नहीं देके आर परसेंट दे दिया तो ये आठ हजार रुपये की राशि दो साल में कितनी हो जाएगी, सौ परसेंट से बढ़ेगी। कितना बढ़ेगी, एक साल में आर परसेंट बढ़ेगी तो दो साल में टू आर बढ़ेगी, तो ये इसका परसेंट हो जाएगा, इतना परसेंट निकाल दो इसका, ये राशि इतनी हो जाएगी। भाई यहाँ पे दस परसेंट होता आर की जगह तो दो गुणा दस यानी बीस होता, सौ प्लस बीस एक सौ बीस बटा सौ एक सौ बीस परसेंट होता, लेकिन वो दस परसेंट की जगह आर दिया है तो आर की, की जगह कैलकुलेशन कर लिया। फिर गेट सम इंटरेस्ट, तो ये पूरा का पूरा इसने राशि, इसको नई राशि मिल गई, इतने रुपए उसको मिल गए टोटल मिला के। अब ये सारी की सारी उठा के उसने स्कीम बी में डाल दिया। अब स्कीम बी में देखना, At S I for same time period, दो ही साल के लिए, एट टेन परसेंट पर एनम। अब इसके ऊपर उसे दस प्रतिशत का ब्याज मिलेगा, ठीक है ना, पर एनम, ठीक है ना। तो दो साल में कितना ब्याज मिलेगा, बीस परसेंट का ब्याज मिलेगा। और वो जो ब्याज है ना वो दो हजार अस्सी रुपए है। And receive two thousand eighty interest, interest बोला है, टोटल अमाउंट नहीं बोला है, दो हजार अस्सी रुपए का उसे इंटरेस्ट मिलेगा दूसरी स्कीम के अंदर। अब देखो एक साल में दस परसेंट ब्याज मिलेगा, दो साल में कितना मिलेगा, बीस परसेंट मिलेगा इस राशि का। तो अगर मैं इस राशि का बीस परसेंट निकाल देता हूँ तो वो ब्याज है कि नहीं है, और वो ब्याज कितना है, दो हज़ार अस्सी। बस इसको कैलकुलेट करना है आप लोगों को। अगर कोई ऐसे लिखना सीख गया, किसी को कॉन्सेप्ट पता है तो फटाफट क्वेश्चन कर देगा, इसमें समय लगने वाली तो कोई बात ही नहीं है, ठीक है। ये दो जीरो से दो जीरो कट गया, एक जीरो से ये एक जीरो कट गया, इस जीरो से ये जीरो कट गया, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है, है ना। अब देखते हैं भाई, आठ से कट रहा है क्या, देखो आठ दूनी सोलह, आठ छः अड़तालीस, दो सौ साठ आ गया ये इधर, ठीक है। अब देखो ये टू आर ही बचा है ना इधर, ये दो भी तो बचा है इधर, है ना, दो बचा है तो ये कितना हो जाएगा, एक सौ तीस हो जाएगा। ये भाई साहब सौ जाके उधर क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, तो उधर कितना बचेगा, तीस बचेगा। टू आर की वैल्यू कितनी बचेगी, तीस बचेगी, तो आर की वैल्यू कितनी आ जाएगी, पंद्रह परसेंट आ जाएगी। ये क्वेश्चन आप लोगों को अगर कॉन्सेप्ट क्लियर है ना आप लोगों का तो इसमें दिक्कत नहीं होगी, अगर कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है ना तो दिक्कत हो जाएगी, तो समय लग जाएगा। अर्थमेटिक के क्वेश्चन का चक्कर यही है, कॉन्सेप्ट क्लियर तो समय नहीं लगेगा, वरना समय लग जाता है। अब ये तो मैंने समझाया इसलिए थोड़ा ज़्यादा समय लग गया, अगर आप खुद सॉल्व करते ना तो फटाफट काटा पीटा और आगे बढ़ गए, ठीक है, तो समय लगने नहीं लगता है। आगे देखो भाई एज का क्वेश्चन आया था, sum of present age of A and B is sixty year. तो इसने बोला ए और बी की जो प्रेजेंट एज का जो सम है ना वो कितना दिया इसने, सिक्सटी दिया है, है ना। अब आगे बोल रहा है C is four year elder than A, C जो है ना वो ए से चार साल बड़ा है, तो सी है ना वो ए से चार साल बड़ा है, तो मैंने लिख दिया भाई। इसके बाद मतलब फोर ईयर्स अगो, चार साल पहले ए और सी की जो एज थी ना उसका रेशियो मुझे तीन रेशियो चार दिया गया, चार साल पहले की बात कर रहा है, तो चार साल पहले ए की एज ये थी और सी की एज कितनी थी, सी माइनस चार थी, और उसका रेशियो क्या था, तीन रेशियो चार था। अब देखो फटाफट फटाफट हम लोग इसमें इक्वेशन निकालेंगे। यहाँ ये आएगा फोर ए, ठीक है, ये मल्टीप्लाई होगा। अब देखो आपको ये मल्टीप्लीकेशन दिमाग में करना है, यहाँ ये फोर ए बनेगा, ठीक है, ये इधर जाएगा सी पूरा पूरा मल्टीप्लाई होगा तो थ्री सी बनेगा, ये इधर आके माइनस हो जाएगा माइनस थ्री सी बनेगा, बस सिंपल है, ठीक है। सामने की साइड ये क्या बनेगा, ये देखो इधर ये चार चौक सोलह माइनस का बनेगा और इधर ये चार तिया बारह माइनस बारह बनेगा, ये प्लस, ये तो देखो माइनस बारह इधर बनेगा बनेगा, इधर की साइड में माइनस सोलह बनेगा, उसको उधर ले जाऊंगा तो प्लस सोलह हो जाएगा। ये दिमाग में कैलकुलेट करना ना चाहिए, ऐसे मैंने बहुत जगह सिखाया हुआ है, तो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ इस तरीके से कैलकुलेट। बाकी देखो ये उठा के यहाँ मल्टीप्लाई किया, ये उठा के यहाँ मल्टीप्लाई किया, और कुछ नहीं किया मैंने, तो ये एक इक्वेशन बन गई यहाँ पे, सोलह माइनस बारह सीधा भी आप चार लिख सकते हो, तो इक्वेशन बन गई ना मेरे पास यहाँ पे। यहाँ से अगर आप देखोगे तो अगर मैं आप लोगों को ये बोलना चाहूँ कि भाई अगर मैं सी को इधर ले जाता हूँ या फिर ए को इधर लेके आता हूँ, ठीक है, तो अगर मैं ए को इधर लेके आता हूँ तो सी माइनस ए बन जाएगा ये चार, ए को इधर ले आया तो इसके नीचे इन दोनों इक्वेशन को सोल्व तो करना ही पड़ेगा ना, और कैसे आएगा आंसर।
अब देखो ये ए है, चार से मल्टीप्लाई कर दो पूरा, ए को बराबर कर लो, ये चार। अब मैं अगर इन दोनों इक्वेशंस को प्लस कर दूंगा तो ए से ए कट जाएगा ये वाली, ठीक है। ये four C minus three C कितना बचेगा, सी बचेगा, और चार प्लस सोलह ये बी बचेगा, तो बी की एज कितनी आ गई, बीस आ गई। आगे देखो क्या पूछा है, find the sum of A B C after five years, find the sum of age A B C, मतलब तीनों की एज का सम पाँच साल बाद में क्या होगा वो निकालना है। भाई ए और बी की एज तो साठ साल थी, और सी की और मिला दूंगा तो उसमें ए बी सी की तीनों की मिला के कितनी हो जाएगी, अस्सी हो जाएगी। तो अस्सी तो ये होगी, लेकिन मेरे साथ मेरे को अभी ये तो अभी की एज होगी ना तीनों की मिला के, मेरे को पूछी है पाँच साल बाद की, तो पाँच साल में ए का भी पाँच साल बढ़ेगा, बी का भी पाँच साल बढ़ेगा, सी का भी पाँच साल बढ़ेगा, तीनों को मिला के कितना बढ़ेगा, पंद्रह साल बढ़ेगा। तो वो पंद्रह साल क्योंकि पाँच साल बाद का पूछा है, आंसर आपका आ जाएगा नाइन्टी फाइव। ऑप्शन में कभी कभी अस्सी भी दिया होता है तो जल्दबाजी में टिक कर देते हैं हम लोग, वो नहीं करना है, बड़ा ध्यान से पढ़ना है क्वेश्चन को। आ गया जो भी क्वेश्चन थी और कुछ नहीं था। ये देखो ये वाला क्वेश्चन ऐसा कैसे कराया हुआ है मैंने बोर्ड उसमें ट्रेन वाला कोई लेक्चर उठा के देख लीजिएगा आप उसके अंदर। Train A crosses a pole in twenty second with speed of thirty six K M P H. देखो भाई सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि मीटर पर सेकंड में अगर किसी चीज़ को बदलना है तो उसको किससे मल्टीप्लाई करते हैं, पाँच बटा अठारह से मल्टीप्लाई करना होता है, बस सीधी सी बात है, ये आपको पता होना चाहिए, बस लिखने की जरूरत नहीं होनी चाहिए इसको, है ना। इसमें बोला train A crosses a pole in twenty second with speed of thirty six kilometre per hour. अब देखो कोई भी ट्रेन किसी पोल को, किसी पेड़ को, खड़े किसी खड़े हुए इंसान को पार करती है तो वो जो डिस्टेंस यहाँ से पार करने के बाद में जो डिस्टेंस उसने ट्रेवल की वो ट्रेन की खुद की लेंथ होती है। ये मैंने आपको बताया हुआ है जब कॉन्सेप्ट पढ़ा था। तो यहाँ से ट्रेन ए की लेंथ निकल जाएगी क्योंकि वो एक पोल को पार कर रही है ट्वेंटी सेकंड में थर्टी सिक्स किलोमीटर पर ओवर के हिसाब से, यानी कि ये बीस सेकंड में कितना चलेगी, बीस सेकंड में कितना चलेगी, तो वो जो डिस्टेंस निकाल रहा हूँ ना वो डिस्टेंस ही ट्रेन ए की लेंथ हो जाएगी। और डिस्टेंस क्या होता है, टाइम मल्टीप्लाई बाई स्पीड। तो स्पीड ये छत्तीस थी, लेकिन इसको मुझे मीटर पर सेकंड में चेंज करना पड़ेगा क्योंकि ट्रेन की लेंथ हम मीटर में लेते हैं। तो अठारह दूनी छत्तीस, बीस दूनी चालीस और पाँच से मल्टीप्लाई करोगे तो ये कितना आ जाएगा, दो सौ मीटर। यानी कि ट्रेन ए की जो लेंथ है वो कितनी आ गई, दो सौ मीटर आ गई। आगे बढ़ जाते हैं फिर, train B is hundred metre more length that of train B. एक मिनट, ट्रेन ए, सॉरी यहाँ पे ट्रेन ए आना चाहिए, है ना। ये देखो टाइपिंग में हो जाता है जल्दी, पेपर किया हुआ ना। तो ट्रेन बी की लेंथ कितनी होगी, इससे सौ ज़्यादा होगी, तो कितना बोला इसने, तीन सौ मीटर, सौ ज़्यादा होगी ना, इसने क्वेश्चन बोला है। Find the time taken by B to cover a platform length of 500 metre with speed of 18 kilometre per hour. यानी कि 18 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से अगर एक 500 मीटर के प्लेटफॉर्म को पार करना है ट्रेन बी को, तो कितने समय में करेगी। किसी भी प्लेटफॉर्म को, ब्रिज को, ऐसे किसी लंबे चीज़ को पार करना होता है तब हमारी जो डिस्टेंस होती है ट्रेवल की गई, वो वो जो ब्रिज होता है, वो जो प्लेटफॉर्म होता है, उसकी प्लस ट्रेन की लेंथ होती है। तो टोटल यहाँ पे मुझे क्या पूछा है, टाइम पूछा है। टाइम इज इक्वल टू क्या होता है, total distance upon speed. Distance क्या है यहाँ पे बताइएगा मुझे, डिस्टेंस है प्लेटफॉर्म की लेंथ प्लस ट्रेन बी की लेंथ, यानी कि 500 प्लस 300, यानी कि डिस्टेंस टोटल हो गई 800। कॉन्सेप्ट में सिखाई हुई है ये चीज़ें।
टाइम निकालना तो स्पीड से डिवाइड करना पड़ेगा, तो ये 18 स्पीड है, लेकिन ये तो किलोमीटर पर ओवर है ना, ये ऊपर वाला मीटर है तो इसको मीटर पर सेकंड में करने के पाँच बटा अठारह से कर रहा, अठारह से अठारह कट गया, और यहाँ से देखते हैं पाँच एकम पाँच, पाँच छः का तीस, जीरो, तो एक सौ साठ सेकेंड। ठीक है, कहीं कहीं पर इसको ऐसे भी लिख देगा दो मिनट, दो मिनट में एक सौ बीस सेकेंड हो जाए, दो मिनट चालीस सेकेंड, ऐसे भी लिखा हुआ मिल सकता है ऑप्शन के अंदर। ठीक है, जैसे भी होगा जो भी होगा वो आपको टिक करके आना है। आगे बढ़ते हैं भाई, बोट एंड स्ट्रीम का बहुत अच्छा खासा एक लेक्चर डाला हुआ है और उसी के कॉन्सेप्ट के ऊपर एक क्वेश्चन पूछा गया है। A boat cover up stream five kilometre in thirty minute. ठीक है, पाँच किलोमीटर तीस मिनट के अंदर वो पार कर जाएगी, तीस मिनट का मतलब आधा घंटा। ठीक है, तो स्पीड निकालनी होती है, तो स्पीड इन अप स्ट्रीम क्या होगी, डिस्टेंस कितनी कवर की है पाँच किलोमीटर, और नीचे मिनट में दिया गया तो मिनट को घंटे में लिखना पड़ेगा, तो तीस मिनट का मतलब आधा घंटा, तो एस यू मतलब दस किलोमीटर पर ओवर। अब आपको मैं बता देता हूँ, अप स्ट्रीम यानी बहाव के विपरीत दिशा में पानी चल रहा है, तो जो अप स्ट्रीम जो स्पीड होती है उसका फॉर्मूला होता है कि S B minus S S, यानी कि पानी का बहाव बोट को रोकने की, भाई बहाव के विपरीत दिशा में बोट चल रही है तो पानी का बहाव बोट की स्पीड को कम करेगा ना, तो जो अप स्ट्रीम में स्पीड आती है वो बोट की स्पीड में से स्ट्रीम यानी जो पानी की स्पीड होती है वो क्या हो जाती है, माइनस हो जाती है। अब देखो मुझे तो यहाँ पे एस यू की वैल्यू पता है दस, उसके आगे आ जाते हैं। इसमें बोला the speed of stream is one point five kilometre per hour, तो स्पीड ऑफ स्ट्रीम 1.5 दे दी मुझे, तो स्पीड ऑफ बोट, तो यहाँ से स्पीड ऑफ बोट निकल जाएगी नहीं निकल जाएगी भाई। मैं फॉर्मूला इतना लिखने की जरूरत नहीं होती, किसी को पता होता है तो वो सीधा ग्यारह पॉइंट पाँच भी लिख सकता है, लेकिन आपको समझ में आता है इसलिए मैं स्टेप बाय स्टेप लिख रहा हूँ। आप इस स्टेप को कम से कम करने की कोशिश कीजिएगा, स्किप करने की कोशिश कीजिएगा। आप दिमाग में ये सब भी नहीं लिखते आप लोग, अगर कोई स्टूडेंट को पता होता ना वो अगली लाइन पढ़ता था speed of stream is one point five kilometre per hour, तो वो ऐसे सोचता अपने दिमाग में कि भाई दस किलोमीटर अप स्ट्रीम में है, अप स्ट्रीम में तो कम होती है स्पीड, तो अगर मैं बोट की स्पीड इसने कम की होगी और स्ट्रीम की स्पीड एक पॉइंट पाँच है तो कितना कम की होगी, एक पॉइंट पाँच, तो बोट की स्पीड इसका मतलब कितनी हुई होगी ग्यारह पॉइंट पाँच, ऐसे भी सोच सकते हो। लेकिन वो कॉन्सेप्ट क्लियर होगा तभी, वरना फॉर्मूले पे जाओगे तो इस तरीके से आप लोगों को सोल्व करने में थोड़ा सा समय लगता है। तो बोट की स्पीड ग्यारह पॉइंट पाँच होगी। फिर आगे बढ़ते हैं, if a boat goes A to B and B to A then total time taken by boat is eleven hours thirty minute, यानी साढ़े ग्यारह घंटे लेने। Find the distance between A और बी। अब देखो कोई भी बोट एक जगह से दूसरी जगह जाती है, ए से बी गई, तो अंडरस्टूड सी बात होती है कि एक बार जाएगी तो पानी के बहाव की दिशा में जाएगी और दूसरी बार आएगी तो पानी के बहाव की विपरीत दिशा में आएगी। तो एक बार अप स्ट्रीम में चलेगी और एक बार डाउन स्ट्रीम में चलेगी, एक बार बहाव की दिशा में चलेगी, एक बार बहाव की विपरीत दिशा में चलेगी। तो देखो भाई, तो यहाँ पे अप स्ट्रीम की स्पीड तो मुझे पता थी दस किलोमीटर, तो डाउन स्ट्रीम की भी निकालनी पड़ेगी, तभी तो हम क्वेश्चन को कर पाएंगे। डाउन स्ट्रीम क्या होता है, डाउन स्ट्रीम में पानी बोट को Support करता है, पानी बोट को Support करता है, उसकी स्पीड बढ़ा देता है, यानी कि S B plus S S, और एस बी कितना ग्यारह पॉइंट पाँच, एस एस कितना एक पॉइंट पाँच, तो ये कितना हो जाएगा तेरह। तो आपके पास में ये स्पीड आ गई। जब भी मैंने आपको हमेशा सिखाया है, जो भी लेक्चर देखेंगे कि भाई टाइम में इक्वेशन बना लिया करो, तो टाइम कितना लग रहा है, साढ़े ग्यारह घंटे का लग रहा है, तो साढ़े ग्यारह घंटे को मैं क्या लिख सकता हूँ, तेईस बटा दो लिख सकता हूँ ना, ग्यारह दूनी बाईस और एक तेईस बटा दो, ठीक है, साढ़े ग्यारह घंटे ऐसे होता है, ठीक है। इसको ऐसे साढ़े ग्यारह घंटे लिख सकता हूँ, ग्यारह दूनी बाईस और एक तेईस बटा दो लिख दिया मैंने। अब इधर आ जाओ, ये टाइम है, टाइम क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। डिस्टेंस क्या है भाई, ए से बी की डिस्टेंस को मैं ए से बी मान लेता हूँ। स्पीड क्या होगी, एक बार जाएगी, जाएगी तो मान लेते हैं अप स्ट्रीम में जा रही है तो कितनी स्पीड होगी, अप स्ट्रीम में स्पीड कितनी थी भाई दस, तो मान लेते हैं दस स्पीड होगी। अब ये टाइम सिर्फ अकेले अप स्ट्रीम में जाने का थोड़ी, अप स्ट्रीम में जाने का भी है और आने का भी है, तो जाने का टाइम तो ये हो गया। अब साढ़े ग्यारह घंटे के बराबर करने के लिए आने का टाइम भी जोड़ना पड़ेगा, आने में भी डिस्टेंस तो वही है, लेकिन आते टाइम स्पीड अलग चेंज हो जाएगी। अगर आते टाइम अप डाउन स्ट्रीम में आ रहा है तो स्पीड कितनी हो जाएगी, तेरह हो जाएगी, क्योंकि पानी के बहाव की दिशा में आ रहा है तो स्पीड बढ़ा देगा उसकी। इसमें आपको ए बी की वैल्यू निकालनी है, कोई चक्कर ही नहीं है। ए बी को मैंने यहाँ पे कॉमन ले लिया, ठीक है, यहाँ से मैंने क्या कर दिया एक सौ तीस ही एलसीएम ले लिया, तो यहाँ मेरा आ जाएगा तेरह, यहाँ मेरा आ जाएगा दस। ज़्यादा दिमाग में इधर भी नहीं लिखूंगा मैं, ऊपर मुझे पता है तेईस आ गया, तो मैं यहीं से इसको काट के, अगर मैं एग्जाम में दे रहा हूँ तो यहीं से इसको काट के मुझे पता है एक सौ तीस तो ऊपर जाएगा, ठीक है, और ये देखो क्या आएगा, तेईस नीचे जाएगा, कोई झंझट ही नहीं है। तेईस से तेईस कट गया, दो से एक सौ तीस गया, पैंसठ में तो पैंसठ मीटर लगा के आ जाऊंगा, आंसर बात खत्म, ठीक है। अब ये कैलकुलेशन अगर किसी को, अगर वो पता है ना एग्जैक्टली कॉन्सेप्ट पता है, वो दिमाग में सोचने वाला कॉन्सेप्ट मैंने सिखाया हुआ है, boat and stream bank point डालना, दिमाग में कैसे सोचते हैं इन सारी चीज़ों को, उस पर क्वेश्चन भी कराए हुए हैं, तो आपको सिर्फ लास्ट यही स्टेप लिखनी पड़ती, सीधा ये तेरह और ग्यारह पॉइंट पाँच सीधा दिमाग में आ जाता है आपकी, ठीक है। लेकिन मैंने यहाँ पे सारे लोगों को समझ में आता है, एक जनरलाइज तरीके से आपको समझा दिया, तो पैंसठ मीटर आपकी डिस्टेंस हो गई। कई बार क्वेश्चन क्या कर लेता है, इसने तो पूछा कि ए और बी की बीच, बीच की डिस्टेंस बताओ। कई बार क्वेश्चन थोड़ा दिमाग लगा जाता है, वो ये बोलता है कि नाव द्वारा तय की गई दूरी बताओ, और 65 दिखते हैं हमारे, मतलब दिमाग काम नहीं करता, हम 65 को टिक कर देते हैं। नाव द्वारा तय की गई दूरी कितनी है वो बताओ, वो ए से बी गई है, बी से वापस आई है, तो गई भी पैंसठ आई भी पैंसठ, कितना 130 होता है उस कंडीशन में आंसर, पैंसठ मत लगा देना, लेकिन पूछा है यहाँ पे ए से बी के डिस्टेंस तो यही होगा। आगे बढ़ते हैं, the profit of selling an article at R S seven hundred is double to the loss when article is sold R S four hundred, find the S P when it sell at eighteen percent of profit. Simple सा क्वेश्चन है, मैंने बहुत बार बताया बताया। प्रॉफिट क्या होता है, जब सेलिंग प्राइस ज़्यादा होती है तभी तो प्रॉफिट होगा, जब ज़्यादा मैं बेच रहा हूँ तो सेलिंग प्राइस कितना है भाई, सात सौ है, ठीक है, माइनस कॉस्ट प्राइस, यही प्रॉफिट है ना, मुझे बताओ ये प्रॉफिट है। अब चार सौ में बेचूंगा तो लॉस होगा, चार सौ में बेचूंगा तो कितना लॉस होता है, तब क्या ज्यादा होता है, लॉस होता है तब कॉस्ट प्राइस ज्यादा होता है। इसका मतलब कॉस्ट प्राइस माइनस फोर हंड्रेड करूंगा, भाई चार सौ में बेच दिया मैंने, और कॉस्ट प्राइस ज्यादा था तभी तो लॉस हुआ, तो कुछ लॉस हुआ है। ये वाला जो लॉस है ना, ये इस प्रॉफिट से दो गुना ज्यादा है, तो इसको दो गुना लिख दिया तो बराबर हो गया। इक्वेशन बनानी थी मुझे, इस तरीके से बना दी। फिर हम लोग एक बार के लिए क्या निकाल लेते हैं, कॉस्ट प्राइस निकाल लेते हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पे सिंपल सा लॉजिक है, ये यहाँ पे 700 है, ये यहाँ पे टू सी पी बनेगा, ये माइनस सी पी इधर जाएगा तो ये थ्री सी पी बन जाएगा कि नहीं बन जाएगा? डायरेक्ट करना सीखो। ये देखो माइनस आठ सौ है, ठीक है, इधर आएगा प्लस सात सौ प्लस आठ सौ, ये कितना बनेगा? पंद्रह सौ बनेगा, यानी सी पी कितना आ जाएगा आप लोगों का, पाँच तीनों पंजे पंद्रह, पाँच सौ आ जाएगा। अब इसने पूछा है find the S P when sell at eighteen percent profit, अट्ठारह परसेंट प्रॉफिट पे बेचेगा तो सेलिंग प्राइस बताओ। कॉस्ट प्राइस अगर 500 है तो 18% प्रॉफिट बचेगा, तो एक परसेंट की वैल्यू कितनी होगी, 5 होगी, यहाँ पे 500 है ना, तो 18% की वैल्यू 90 होगी, तो कितने में बेचना पड़ेगा, 590 में बेचना पड़ेगा कि नहीं बेचना पड़ेगा, नब्बे रुपये प्रॉफिट में बेचना पड़ेगा, तो सेलिंग प्राइस 590 हो गई। ठीक है जी, उम्मीद करता हूँ आप लोगों को समझ में आया होगा। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। A is thrice as efficient B, efficient, A is thrice as efficient than, than आएगा भी बीच में, ठीक है, देन बी। तो एफिशिएंसी का रेशियो दिया गया है ए और बी का टाइम एंड वर्क में, तो ए की एफिशिएंसी 3 गुना है बी से, तो मैंने लिख दिया। Efficiency is indirectly proportional to time, तो हमेशा टाइम का जो रेशियो होता है वो एफिशिएंसी से क्या होता है, उल्टा होता है। सॉरी 3 लिखना था यहाँ पे। आगे देखो भाई, सेम क्वेश्चन कराया हुआ है, कहीं ना कहीं देख लीजिएगा, या तो ऑनलाइन क्लास में कराया हुआ है, यहाँ पे भी Youtube वाले वीडियो में सेम ऐसे क्वेश्चन, स्टैंडर्ड क्वेश्चन है ये तो, ठीक है। And A take sixty days less than B आएगा यहाँ पे, A takes sixty days less than B to complete the job, ठीक है। तो ए को 2 दिन कम लगेंगे कि रेशियो के हिसाब से, लेकिन यहाँ क्या बोल रहा है, ए को कितने दिन कम लगेंगे, 60 दिन कम लगेंगे। इसका मतलब ये जो 2 की वैल्यू एक्चुअल में कितनी है, 60 है, 30 से मल्टीप्लाई, इसका मतलब ए को कितना दिन लग रहा होगा, 30 दिन लग रहा होगा, और इसको कितना लग रहा होगा, 90 दिन लग रहा है। अब बताओ ए को उस जॉब करने में 30 दिन लग रहे हैं, बी को 90 दिन लग रहे हैं, बताओ 60 दिन कम लग रहे हैं नहीं लग रहे हैं? तो बस रेशियो में 2 दिन कम लग रहे थे, इसने बोला तो 60 दिन कम लग रहे हैं, इसका मतलब इस दो रेशियो की एक्चुअल वैल्यू 60 है, 30 से मल्टीप्लाई भी 30 से मल्टीप्लाई भी 30 से मल्टीप्लाई, ठीक है। तो यानी कि ए को 30 दिन लग रहे हैं और बी को वही काम करने में 90 दिन लग रहे हैं। अब आगे बताऊं, find how many days A and B complete the half of the job. आधा काम जो है ना वो कितने दिन में ए और बी दोनों मिलके करेंगे तो कितना कर देंगे। टोटल काम मान लेते हैं, एलसीएम मानते हैं 90 है, तो इसके एक दिन का काम, इसकी एफिशिएंसी 3, इसकी एफिशिएंसी 1, ठीक है। आधा काम करना है तो मुझे 90 नहीं करना है, कितना करना है, सिर्फ मुझे 45 काम ही करना है, ठीक है। एक दिन में अगर दोनों मिलके कितना करते हैं, 4 काम करते हैं, तो 45 काम कितने दिन में करेंगे, 4 का डिवाइड कर दो, चार एकम चार, चार एकम चार, ग्यारह सही एक बटा चार दिन के अंदर ये क्या कर देंगे, आधे काम को पूरा कर देंगे। उम्मीद करता हूँ समझ में आया होगा। नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर चलते हैं भाई। Radius of a circle is 28 centimetre, बहुत बढ़िया भाई। Circumference of circle is 32 centimetre more than perimeter of a square, find area of square. तो पहले तो रेडियस ऑफ सर्कल दे रखा है, तो सरकमफ्रेंस निकालना पड़ेगा सर्कल का। सरकमफ्रेंस का मतलब परिधि जो होता है वो क्या होता है, टू पाई आर. तो टू पाई आर लिखो भाई, दो गुणा बाईस बटा सात गुणा अट्ठाईस, तो ये हो गया सात चौक अट्ठाईस, ठीक है ना। तो कितना आ जाएगा भाई ये, आठ बार मल्टीप्लाई करना है ना, बाईस सेंटी कितना होता है, एक सौ छिहत्तर हो जाएगा ना, हाँ जी एक सौ छिहत्तर हो गया। चलो बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। तो ये सरकमफ्रेंस एक सौ छिहत्तर आ गई। अब इसने बोला है कि ध्यान से समझा, circumference of the circle is 32 centimetre more than perimeter of a square. Square का पेरीमीटर क्या होता है, अगर एक भुजा की ए है तो चारों जोड़ दो तो पेरीमीटर होता है फोर ए। अब ये जो पेरीमीटर है ना, ठीक है, इससे सरकमफ्रेंस बत्तीस ज्यादा है, सरकमफ्रेंस बत्तीस ज्यादा है इससे, तो ये वन सेवेंटी सिक्स से थर्टी टू ज्यादा है इस, इस पेरीमीटर से, तो इसमें से सेवेंटी थर्टी टू माइनस कर दो, ठीक है, तो कितना बचेगा, एक सौ चौवालीस बचेगा कि नहीं बचेगा, दो माइनस करो तो एक सौ चौहत्तर, ठीक है, और फिर चालीस माइनस कर दो, एक सेकेंड, ठीक है, तीस माइनस कर दो तो एक सौ चौवालीस ही आएगा, है ना, चालीस नहीं तीस माइनस करना है, सॉरी, ठीक है ना, तीस माइनस करेंगे तो एक सौ छियालीस और दो और माइनस कर दो तो एक सौ चौवालीस। चलो तो ए की वैल्यू कितनी आ गई, चार तिया बारह, चार छः चौबीस, थर्टी सिक्स आ गई ना, ठीक है। अब बताओ ये क्या आया है, है ना, थर्टी सिक्स को आंसर क्लिक करके मत आ जाना, ठीक है ना भाई, है ना, तो थर्टी सिक्स को आंसर क्लिक नहीं करना है। अब बताओ मुझे एरिया क्या होता है। देखो एक तो ना जो मेंसुरेशन के जो मैंने बताए हैं ना फॉर्मूले, वो सारे याद होने चाहिए, और एक मेंसुरेशन का वरदान बैच जो हमने फ्री चलाया था उसमें लेक्चर डाला हुआ है डेढ़ दो घंटे का, उसमें सब कुछ पढ़ाया हुआ है, ये तो बड़ी छोटी सी चीज़ है उसके आगे, ठीक है। तो अगर किसी को फॉर्मूला पता होंगे, तो अगर किसी को ये सरकमफ्रेंस का फॉर्मूला पता है, पेरीमीटर का फॉर्मूला पता है, तो फिर इसमें है ही क्या, जोड़ बाकी गुणा भाग, ठीक है। अब इसकी भुजा आ गई, तो स्क्वायर की अगर भुजा आ गई तो पूछा क्या गया, area of the square. Area का मतलब क्या होता है, स्क्वायर करना पड़ेगा, ठीक है। तो छत्तीस का स्क्वायर क्या हो गया, बारह सौ छियानवे हो गया। ये आप लोगों का आंसर हो गया। भाई स्क्वायर भी याद होनी चाहिए आप लोगों को, है ना, बारह सौ छियानवे हो गया। आगे आ जाते हैं। अब देखो ये देखो कितना बेकार सा क्वेश्चन आया था, मतलब हद कर दी थी इस क्वेश्चन ने तो, ठीक है, दस सेकंड का। अब देखो simplification के सारे क्वेश्चन नहीं आए मेरे पास, वैसे दस बारह दस बारह क्वेश्चन हर शिफ्ट में आ रहे थे, लेकिन जो भी क्वेश्चन मुझे भेज दिए गए वो मैं करा देता हूँ। लेकिन आपको इसमें देखो पढ़ने की भी जरूरत नहीं है, आपको अंदाजा लगाना है भाई ऐसे सरल क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है। अब देखो इसमें कुछ लोग देखिए तेरह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस माइनस तेरह का स्क्वायर वन सिक्सटी नाइन, पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस प्लस थर्टी टू, ऐसा करने का प्रयास करेंगे, ठीक है ना। ऐसा भी कर सकते हो, कोई उसमें कोई बड़ी बात है नहीं। तो ऐसा करेंगे तो देखो पच्चीस और इकतीस कितना होता है, ठीक है, पच्चीस और इकतीस छप्पन, छप्पन प्लस बत्तीस, छप्पन प्लस बत्तीस यानी कि एटी एट, ये इस तरीके से एटी एट आंसर आ जाएगा। लेकिन कुछ लोग क्या करेंगे ना, ये सब लिखने का झंझट मोल नहीं लेंगे, वो देखो ऐसे करेंगे A square minus B square क्या होता है, मैं ज़्यादा इसमें ऐसे भी कर सकता हूँ सिंपल, इसमें भी कोई ज़्यादा समय नहीं लगना, लेकिन फिर भी देखो और भी थोड़ा सा A square minus B square क्या होता है, ए प्लस बी गुणा ए माइनस बी। तो अगर मैं ऐसे सोचूं पंद्रह स्क्वायर माइनस तेरह स्क्वायर है, तो ये क्या बनेगा, एक तो पंद्रह प्लस तेरह जोड़ना और एक पंद्रह माइनस तेरह, ठीक है। तो यानी एक तो आप लोगों का अट्ठाईस और एक आप लोगों का दो, तो अट्ठाईस गुणा दो यानी कि छप्पन। अब ये तो मैंने आपको समझाने के लिए बता दिया, ठीक है, ये तो फॉर्मूला। अब किसी को पता है वो तो सोच दोनों को जोड़ लेता हूँ, अट्ठाईस माइनस कर लेता हूँ दो, दोनों मल्टीप्लाई होंगे यानी कि छप्पन, छप्पन प्लस बत्तीस यानी कि एटी एट, बात खत्म।
ठीक है, इस तरीके से जल्दी से हो सकता है। ये तो दस के सेकंड वाला क्वेश्चन था, कोई खास बात इसमें थी नहीं। अब देखो ये बीच में ही देखो, अब बीच बीच में इधर उधर के क्वेश्चन आते रहेंगे क्योंकि आ, किसी ने कभी कुछ भेज दिया, किसी ने कभी कुछ भेज दिया। ये एक wrong one out number series का क्वेश्चन था, सेकंड या थर्ड किसी भी शिफ्ट का होगा। देखो मुझे तो डिफरेंस की सीरीज लग रही है, डिफरेंस निकालता हूँ मैं। अरे रुक जा भाई, ऊपर की साइड डिफरेंस निकालेंगे भाई, नीचे तो ऑप्शन लिखे हुए हैं ना। तो इसका डिफरेंस है दो पॉइंट पाँच, इसका यहाँ पे तो पाँच का दिख रहा है साफ साफ, और यहाँ पे डिफरेंस कितने का है भाई, ठीक है। तो पंद्रह तक पहुँचना अगर मैं चाहता हूँ तो सात और आठ बार करना पड़ेगा, ठीक है। तो आठ बार, ये तो बड़ा अजीब सा डिफरेंस आ रहा है, ठीक है। पॉइंट सिक्स प्लस सात यानी कि सात पॉइंट सिक्स या आठ पॉइंट सिक्स, सात पॉइंट छः हो गया, ठीक है ना। सात और सात चौदह पॉइंट सात प्लस पॉइंट छः पंद्रह पॉइंट तीन, ठीक है, हो गया ना। सात पॉइंट छः, बड़ा अजीब सा डिफरेंस ये यहाँ पे आया है, है ना। आगे बढ़ते हैं, ये क्या डिफरेंस आएगा, पच्चीस पंद्रह, ये तो दो दस का डिफरेंस आना चाहिए था, लेकिन उससे पॉइंट एक कम है, नौ पॉइंट नौ का डिफरेंस है। यहाँ देखो भाई क्या डिफरेंस आ रहा है, पच्चीस पॉइंट दो से तेरह पॉइंट सात का, यानी बारह पॉइंट पाँच का डिफरेंस लग रहा है। अब इन सारे नंबर्स को ऑब्जर्व करो आप, इन सारे नंबर्स को जब आप लोग ऑब्जर्व करोगे ना तो कुछ दिमाग लग रहा है क्या, क्या है क्या नहीं है, थोड़ा सा दिमाग लगाओ। सारे नंबर मैंने ध्यान से देखे तो दो पॉइंट पाँच भी समझ में आ रहा है, पाँच, और इन तीनों में तो मुझे कुछ लिंक दिख रहा है। अब इन दोनों में मुझे कुछ गड़बड़ लग रही है। जब दो नंबर का डिफरेंस गलत होता है उसके बीच वाला नंबर गलत होता है तो डन बात होती है। तो मैं इससे मैं ज़्यादा दिमाग लगाना नहीं था, क्या सही है क्या गलत है, ये लगा क्या जाना। अगर समय नहीं है, अगर आपके पास समय बचा हुआ है तो क्रॉस चेक भी कर सकते हो। क्रॉस चेक कैसे करेंगे, अगर ये दो पॉइंट पाँच है, पाँच है, ये बारह पॉइंट पाँच है, तो आपका मतलब ये होना चाहिए था यहाँ पे सात पॉइंट पाँच होना चाहिए था। यहाँ अगर सात पॉइंट पाँच होता तो इस पंद्रह पॉइंट तीन की जगह क्या होता, पंद्रह पॉइंट दो होता, पंद्रह पॉइंट दो होता ना भाई, है ना, पंद्रह पॉइंट दो होता। अब पंद्रह पॉइंट दो में आगे क्या होना चाहिए था, दस होना चाहिए था भाई, सात पॉइंट पाँच के बाद में दस, तो पंद्रह पॉइंट दो में दस जोड़ेंगे तो पच्चीस पॉइंट दो आ रहा है, तो एग्जैक्टली सही है हमारा। लेकिन वो करने की जरूरत नहीं थी, जब दो डिफरेंस गलत तो बीच वाला नंबर गलत। अगर आपको आइडिया लगी रहा है ये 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 डिफरेंस में तो कुछ लिंक बन रहा है नहीं, यही सही होंगे, ये दो ही बन रहे हैं अटपटे से, तो यही गलत होंगे, इसके बीच का नंबर गलत है, इसका मतलब बात खत्म। अब ये देखो simplification का कितना अजीब सा क्वेश्चन आया था, है ना। अब देखो इस simplification को कई लोग बोर्ड मास जिसको नहीं पता होता ना वो उल्टा सीधा करके गलत भी कर देता है। ये देखो simplification को कभी ऐसा कंफ्यूज होना तो इसको मैं देखो ऐसे लिख देता हूँ, सात पॉइंट पाँच, कभी भी डिवाइड आ जाए ना बीच में, छः गुणा सात पॉइंट पाँच माइनस चार में पहले भाग जाएगा एक पॉइंट दो का, फिर तीन से मल्टीप्लाई होगा। ये देखो बड़ा सिंपल, तीन चौक बारह पॉइंट चार हो गया, और ये काटेंगे तो यहाँ दस बन गया। इधर मल्टीप्लाई करो, दो बार मल्टीप्लाई करोगे तो पंद्रह आएगा, तो पंद्रह तिया पैंतालीस, ठीक है। तो पैंतालीस माइनस दस कितना बनेगा, पैंतीस, आंसर ये लो। बस बोर्ड मास सही पता होना चाहिए, ऐसे नहीं कि पहले मल्टीप्लाई कर दिया तीन पॉइंट छः लिख दिया फिर तो गलत हो ही जाएगा। आ जाओ नेक्स्ट, देखो एटी परसेंट ऑफ सेवन फिफ्टी, ठीक है भाई, पंद्रह परसेंट ऑफ, तो एटी परसेंट ऑफ सात सौ पचास का अस्सी परसेंट निकालना है मुझे। अब मुझे बताओ दस परसेंट की वैल्यू कितनी है, पिचहत्तर है, तो बीस परसेंट की वैल्यू डेढ़ सौ हो जाएगी, तो अस्सी परसेंट की वैल्यू कितनी होगी, छः सौ होगी, डेढ़ सौ को चार से मल्टीप्लाई कर दो तो छः सौ, सीधा पता होना चाहिए। पंद्रह परसेंट ऑफ बीस निकालोगे तो तीन ही आना है, ये तो सबको पता ही है, ठीक है। अब एक्स की वैल्यू निकालना है, नीचे सौ का भाग ही देना होता है भाई, एक्स की वैल्यू निकालनी है तो ये सौ तो नीचे जाएगा डिवाइड, पेपर में आपको ये लिखना था, आपको पता है छः सौ तीन आएगा, सौ का डिवाइड इसमें लगेगा तो छः पॉइंट जीरो तीन ही बनेगा आंसर। नेक्स्ट आ जाओ, ये क्वेश्चन और था भाई wrong one out number series का। देखो सीरीज के लास्ट में देखो, लास्ट में लास्ट में लास्ट में देख के एक बात पता लग रही है यहाँ से कोई मल्टीप्लाई की सीरीज बन रही है, ठीक है, क्योंकि बड़ा लंबा सा यहाँ पे मल्टीप्लाई हो गया है, है ना। तो देखते हैं भाई मल्टीप्लाई में क्या हो सकता है, कुछ मल्टीप्लाई लग रहा है क्या? देखो यहीं यहीं पे मल्टीप्लाई लग रहा है, बाकी तो पीछे कहीं मल्टीप्लाई हो सकता है क्या? नहीं हो सकता, पूरी सीरीज में कहीं मल्टीप्लाई करने लग रहा है, इसका मतलब डिफरेंस की सीरीज है। ये कंफ्यूज करने के लिए कुछ यहाँ पे दिया गया, डिफरेंस निकाला, यहाँ पे चार का डिफरेंस, यहाँ पे आठ का डिफरेंस, यहाँ पे बत्तीस का डिफरेंस, यहाँ पे देखो छियालीस और दो है ना, तो यहाँ पे दो सौ छप्पन का डिफरेंस, दो दो हो गया तो ये नब्बे बचेगा, चार सौ नब्बे, चार सौ हो गया तो नब्बे बचेगा तो चार हज़ार नब्बे, ठीक है, ये डिफरेंस है। अब इन डिफरेंस में देखो कुछ समझ में आ रहा है कि मुझे तो बहुत कुछ समझ में आ रहा है, बहुत बड़ा आसानी से चीज़ें समझ में आ रही हैं कि सर देखो ये देखो इसका डबल है, दो से मल्टीप्लाई हो गया आठ आ रहा है, ये चार से मल्टीप्लाई हो गया छत्तीस आ रहा है, ठीक है, ये आठ से मल्टीप्लाई हो गया छत्तीस इंटू दो सौ छप्पन हो रहा है, ये तो समझ में आ रहा है। दो से मल्टीप्लाई चार से आठ से मल्टीप्लाई, इसका मतलब ये सोलह से मल्टीप्लाई होना चाहिए था, ठीक है, यहाँ तक सही है। अब देखो आपको मल्टीप्लाई भी नहीं करना, आपको पता है ना यहाँ तक सही है, इसका मतलब ये सोलह का मल्टीप्लाई में इसमें गड़बड़ होगी, यही नंबर गलत होगा, आपको सोलह से मल्टीप्लाई करने की देखने की जरूरत नहीं थी। फिर भी अगर आप दो सौ छप्पन को सोलह से मल्टीप्लाई करना चाहो तो आप लोग कर सकते हो। सोलह पंजो अस्सी, सोलह छः का छियानवे का छः आ गया, नौ हासिल लग गई, सोलह पंजो अस्सी और नौ एटी नाइन, आठ लग गई, सोलह दूनी बत्तीस और आठ चालीस, तो चार हज़ार छियानवे आना था यहाँ पे, जबकि चार हज़ार नब्बे, तो अगले वाला नंबर ही गलत होगा ना, तो ये नंबर गलत है, बस बात खत्म, ठीक है। तो कौन सा नंबर गलत है? ये वाला नंबर गलत है। बाकी आपको ये निकालने की भी जरूरत नहीं थी, आपको आइडिया लग रहा है यही गलत है, क्योंकि यहाँ तक सही है तो यही गलत होगा, ये गलत होगा तो आगे वाला नंबर ही गलत होगा। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को सारे क्वेश्चन समझ में आए होंगे। और बाकी तेरह जुलाई को आप लोगों के लिए सभी टीचर्स की टीम लेके मैं आ रहा हूँ, तो आपके सारे सब्जेक्ट्स का समाधान यहीं पे एक जगह पे कर देंगे। और बैंकिंग में इस टाइम पे सबसे बड़ी दिक्कत ये है कि एक जगह पे पूरी टीम मतलब ऐसी नहीं मिल रही जहाँ पे आप एक जगह पे ही बस विश्वास कर सको आँख बंद करके कि हाँ भाई यहाँ पे फिर कहीं और देखने की जरूरत नहीं है। लेक, लेकिन एक बार आप यहाँ पे विश्वास करके देखना, एक बार पढ़ के देखना बस दो चार क्लासेस जब सारे टीचर आ जाएं, उसके बाद में आपको खुद को पता लगेगा कि एकदम अच्छे लेवल के ऊपर जैसे अभी तक जिस हिसाब से चल रहा था ना सब कुछ दो सब्जेक्ट में, उससे कहीं अच्छा हम लोग बाकी सब्जेक्ट के अंदर करने वाले, क्योंकि मेरे से भी ज़्यादा एक्सपीरियंस टीचर आने वाले हैं, बहुत ही अच्छे तरीके से चीज़ों को लेके जाएंगे तेरह जुलाई के बाद। लेकिन अभी आप एसबीआई का एग्जाम दे रहे हो, उम्मीद करते हैं कि आपको आगे की मेंस के अलावा कोई क्लास ना लेनी पड़े, आप इसी वैकेंसी के अंदर सेलेक्ट हो जाएं। लेकिन आने वाली सारी वैकेंसीज के लिए हम लोग क्लास लेके आएंगे। और best of luck for your examination, thank you very much, बहुत बहुत शुक्रिया।